हलो एंड वेलकम तो आर यूडियूब चैनल स्माई सेवाटेक स्माई सेवाटेक लेके आता है आपके लिए हर ले टेस्ट अपडेट तो जो आज का हमरा अपडेट है वो है जी Government College of Physical Education गादूरा गांदरबल कश्मीर की तरफ से तो गाईज Government College of Physical Education गादूरा गांदरबल की तरफ से एडमिशन नोटिफिकेशन निकाला गया है फार बीपिए टू येर कोर्स फार्दायो 2021-2022 तो इस वीडियो में हम इसी के रिलेटेड डिसकेशन करेंगे तो सबसे पहले हम अप्लिकेशन का सब्जेक्ट देख लेते हैं तो सब्जेक्ट जो है ये है जी अडमिशन फार बैजलर आफ फिजिकल आजूकेशन बीपिए के लिए एडमिशन नोटिफिकेशन निकाला गया काली की तरफ से और ये जो कोर्स है बीपिए का ये टू यूर का कोर्स है और सेशन के अगर बात की जाए तो सेशन है जी 2021-2022 तो उसके बाद जो है नीचे कहा गया है कि जितने भी ओनलाइन एप्लिकेशन फॉर्म्स उनको इन्वाइट किया गया है जो भी एलिजिबल कैंडिडेट से फ्राम रेजडेंट आफ जम्मा एंड किश्मी तूटी तो जिन्हों ने भी ग्रेजवेशन की है विद फाटिफाइव परसेंट माक्स जनरल काटगरी जनरल काटगरी आपको बीपाइट एडमिशन करवाने के लिए आपको 45 परसेंट माक्स ग्रेजवेशन के होने चाहिए जनरल काटगरी और 40 परसेंट माक्स जो है यह होने चाहिए जो आपके रिजर्व काटगरी वाली है स्टूडेंट्स हैं उनके जो है फार्टी प्रसन मार्क्स होने चाहिए तब भी जो है आप बीपेट के अड्मिशन के लिए अलीजिबल हैं तो ग्रैजवेट जो है अब किसी भी स्ट्रीम में हो सकते हैं किसी भी रिफ्राम में रिकोगनाइज उनिवस्टी तो उसके बाद जो है कहा गया है जी आप जो है जितने भी पॉलिशी भी आड्मिशन पॉलिशी भी गया रहा है आप रीड कर सकते हैं कहां से कॉलिज की ऑफिशल वेबसाइट यह ही वेबसाइट जेकेजी स्योपी डाट एडिव डाट इन तो आप यहां पे अपनी अलीजिबल्टी भी देख सकते हैं और जो दूसरी डिटेल है फार समीटिंग आफ एप्लिकेशन फॉर्म तो वह भी आप कालेज की ऑफिशल वेबसाइट विजिट करके वहां पे नोटिफिकेशन है तो आप उसको ट्राउंग लोड करके देख सकते हैं तो उसके बाद हम बात कर लेते हैं कु तो लास्ट डेट रेने वाली है 6th of September 2021 आप टू 6th of 9 2021 तो उसके बाद जो है आपको क्या करना है फार्म और लाइन फिल करना है और उसके बाद हार्ड कापी जो है वह अपने कालेज के अंदर जाके समिट करनी है तो जो हार्ड कापी समिट करने की लास्ट डेट है अलांग को हार्ड कापी समिट करनी है वो आप जो है अप टू 9th of September 2021 तक समिट कर सकते हैं तो जो फी है एडिमेशन फी यह है जी 250 रपीस तो यह आप जो है फी रेसीप करने के बाद हार्ड कापी जो है जो आप ऑनलाइन एप्लिकेशन फॉर्म फिल करोगे उसका प्रिंट रोड ल बाद उनको जाके गवर्मेंट कालजा फिजिकल एजुकेशन गादूरा गांदरबल के अंदर के समिट करना है बिफॉर 9th of September 2021 तो जो आपकी हार्ड कापी होगी उसके साथ सारे डाकूमेट्स होने चाहिए और दो पासपोर फोटो साइस फोटो ग्रैप्स भी आपने उसक सकते हैं वहाँ में कालेज के अंदर समिट करने या फिर आप पोस्ट के जलिए भी कर सकते हैं और अपकिस्ट को सकते हैं अपनी hard copy जो application form की होगी तेन उसके बाद है जी जो कश्मीर डिजन के स्टूडेंट से उनको कहां समिट करनी है कालेज की अंदर प्रेंसिपल आफिस में जाके समिट करनी है और जो कंडिडेट बिलॉंग करते हैं जम्मो डिजन से वह अपनी hard copy समिट कर सकते हैं आप इसको कहां पर समिट कर सकते हैं अगर आप कालेज में नहीं जाना जाते तो फिर आप इसको कहां पर समिट कर सकते हैं अपनी application form की समिट कर सकते हैं तो जो आपका फिजिकल टेस्ट टेस्ट होना है यह होना है जी 15th of September 2021 को और जो आपका वाइवा होना है के लिए यह होगा जी 16th of September 2021 को तो उसके बाद क्या करना है जी दा वेन्यू फार दा कंडेक्ट आफ फिजिकल एफिजिकल टेस्ट टेस्ट और वाइवा होना है तो उसके बाद कह रहा है कि जितने भी केंडिडेट्स हैं उनको यह टारेक्ट किया जाता है कि वो आप अपने वो अपने औरीजनल साटिकेट्स और डाकुमेट जिस दिन उनका वाइवा होगा वो आपने साथ ले आएं और अगर आप ज्यादा डिटेल चाते हैं एडमिशन के रिलेटिड तो आप इनकी कालेज की ऑफिशल वेबसाइट विजिट कर सकते हैं जो है जी www.jkgcop.edu.in तो आप यह सिंप्ली वेबसाइट विजिट कीजिए और जो है एडमिशन के रिलेटिड फुल इनफॉर्मेशन डेजिए यह यह रही जी गवर्मेंट का लाजा फिजिकल आइजगुशन गादूरा गा रीड कर सकते हैं यहाँ पर है जी एडमिशन के रिलेटिड इस्टॉक्शन से हैं कोर्स अलीजिबल्टी है तो यह आप इसको एडमिशन फॉलिशी के रिलेटिड आप देख सकते हैं अकैडमि क्वालिफिकेशन स्पोर्स अचीवमेंट फिजिकल एफिएंसी टेस्ट देन और वहां से डाउनलोड करके इसको रीड कर लीजिए तो उसके बाद जो है आप 16th of August 2021 को लिंक एक्टिवेट हो जाएगा तो आप जो है 16th of August से बीपी एड के लिए आप अपना अपना एडमिशन फॉर्म और लाइन फिल कर सकते हैं तो गाइस इस वीडियो में आपको बस यही जयानकारित देनी थी I hope के आपके लिए ये वीडियो रही होगी if you have any query regarding this you can ask me in comment section so that's the end of video thanks for watching as always God bless you all